वर्तमान युग में सड़क दुर्घटना शहरों की सबसे बड़ी समस्या बनती जा रही है और ये आज अपने आप में एक विकराल रूप धारण कर रही है। आपको बता दें कि देश में हर साल लगभग एक लाख अड़सठ हजार लोगों की जान सड़क दुर्घटनाओं में चली जाती है, यानी हर एक दिन में चार सौ बासठ लोग सड़क दुर्घटनाओं में अपनी जान गंवा देते हैं। इसमें से कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनकी जान तो बच जाती है, पर वह लंबे समय तक या जीवन भर के लिए अपाहिज बनकर रह जाते हैं। इधर आपने देखा कि 1 जनवरी 2024 को जब पूरा देश जश्न में मशगूल था, चारों तरफ नए साल की खुशी उमड़ रही थी, तब जमशेदपुर की एक सड़क दुर्घटना ने पूरे शहर को शोक की लहर में डुबो दिया। इस सड़क दुर्घटना में छह युवा अपनी जान गंवा चुके थे। इस दर्दनाक घटना की बात करें तो एक तेज रफ्तार अनियंत्रित कार पहले डिवाइडर से टकराई और फिर पेड़ से टकराकर पलट गई। इस दुर्घटना में कार में सवार छह युवकों की मौत हो गई। घटना बिष्टुपुर थाना क्षेत्र के सर्किट हाउस एरिया इलाके में गोलचक्कर के पास हुई और टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि इसकी आवाज़ दूर दूर तक सुनी गई। इधर सुबह जैसे ही लोगों को इस खबर के बारे में पता चला तो सभी को जोरों का धक्का लगा। सभी की आंखें नम थी क्योंकि मरने वाले करीबन 20 से 22 साल के थे। आप और हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते कि उनके घरों में नए साल की खुशी गम में कैसे बदल गई। कई घरों का चिराग बुझ चुका था, उनके माता-पिता बेहाल थे। घटना की वजह चाहे जो भी हो, रैश ड्राइविंग या गैर जिम्मेदाराना, लेकिन इन सब के बीच सबसे बड़ा सवाल यह है कि सड़क सुरक्षा को लेकर हमारी सड़कें कितनी सुरक्षित हैं। क्या काले कंक्रीट से हमारी सड़कें बन रही है या जहां तहां अपने सुविधा के अनुसार चौराहा घुमावदार कर दिए जाते हैं? क्या हमने कभी भी सड़क सुरक्षा के हिसाब से इन छोटी बड़ी चीज़ों पर ध्यान दिया है? और सबसे बड़ा सवाल यह है कि शहर के कुछ ऐसे स्पॉट हैं जहां सालों से दुर्घटना होती रहती है और हम इस पर विचार विमर्श थोड़ी देर के लिए करते हैं और फिर वापस उसी हालात में लौट आते हैं। पर अब चिंता या विचार विमर्श करने से नहीं, आवाज़ उठाने से काम होगा। दुर्घटना पूरी तरह से हम रोक तो नहीं सकते, लेकिन कम जरूर कर सकते हैं। जगह-जगह सड़कों पर अब भी कई जगह गड्ढे हैं, कई जगह ब्लैक स्पॉट है जहां आज भी दुर्घटना हो रही है। जब प्रशासन फाइन बढ़ाने और चेकिंग के दौरान पैसे लेने से पीछे नहीं हटती तो हम अपने हक से कैसे पीछे हटे। हम अक्सर देखते हैं कि सड़क के बीचों बीच विज्ञापन बोर्ड लगे होते हैं, वो भी सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाले एरिया पर। जाहिर सी बात है कि विज्ञापन पर लोगों का ध्यान आकर्षित होगा और सड़क दुर्घटना होगी। बात छोटी सी है, पर छोटी सी बात कई लोगों की जान ले जाती है। आपको बता दें कि सिर्फ एक एजेंसी के स्वार्थ के लिए शहर के लोगों के जान के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। ऐसे कई सारे कारण हैं जहां सड़क दुर्घटना में सिर्फ आम जनता ही नहीं बल्कि प्रशासन भी जिम्मेदार है। तो इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएं। तब तक के लिए देखते रहे सोशल संवाद। मैं आकाश पोद्दार, जय हिंद।